हलो दोस्तों आज हम जानेंगे पेट साफ करने का सबसे अच्छा वर सस्ता टेबलेट के बारे में दवा के बारे में आप देशकते हैं इसक्रीन पे डुलकुफ्लेक्स यह फ्लेस हो रहा है इस तरह से और इसका नाम है डुलकुफ्लेक्स तो सबसे पहले हम समझते हैं कि कि इसके जवुद्ध ही क्यों पड़ती है कि इसे खाया जाये या खाना पढ़ा जाता किसी को जबके नहीं कारणों से पेट साफ नहीं होता है कब्जियत या कांटिपेशन इंगलिस से उसको बोलते हैं होता है तो इस दवा का प्रयोग की आता है तो चली हम वीडियो में स पेट साफ नहीं होता है जिनके वजह से कई सारी बीमारियां जकड़ लेती हैं किसी भी मनुष्य को तो हम इस समझ चुके हैं कि किन कारणों से पेट साफ नहीं होता है और इसके साथ अब आगे हम जानते हैं कि इस पेट साफ नहीं होने से होने वाली बीमारियां कांस्टुपेशन पेच साबन होने से होने वाली वीमारिया जैसे कि गैस डूसरा कब्ज, तीसरा पाइल, बावा सीरी काफी बड़ी संविर समस्या हैं, पेट में जलन, भूख न determines, आधी कैई सारी समस्या हैं जो राखे देश सकते हैं जो मिखिन की वज़‌चे जी करता है तो चलिए अगर हम जानते हैं इनको दूर कैसे किया जाए लखने के लिए हम अगर कुम सकते हैं अगे डुल्कु फ्लैक्स टैबलेट अब हम से डूर्टों अज Absolute है क्यों कि ये इसका में काम है जो की पेट साप करता है, कई सारे गंभीर बीमारी से बचाता है, और इस तरीका है, तो चलिए, वीडियो में आगे हम बढ़ते हैं डुलको फ्लेक्स टेबलेट खाने का तरीका सबसे पहले आप दे सकते हैं हां डोजेज स्कृन पर दिखराऊ एक से दो टेबलेट टेकन एड बेड़ टाइम यानि कि एक से दो टेबलेट सोते समय आप इसे खा सकते हैं लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप एडल्ट है तो एक से तो इसे आपकार पेट साफ सपर एक आपसे fuckin खाये अगर से एक फीर समयर दो टाबलेट राथ मे हम जानेंगे इसके फायदे और इसका काम क्या है कितना अच्छा यह होता है डुलकोफ्लेक्स तो चलिए आगे हम देखते है डुलकोफ्लेक्स टेबलेट के फायदे तो हम देख सकते हैं डुलकोफ्लेक्स के फायदे क्या क्या है डुलकोफ्लेक्स जैसे आप देख सकते हैं क यह सबसे पहले पेट साप करता है जिससे कबज नहीं रहता है पेट के आतों की सफाय हो जाती है गैस को कम करता है भूख और पाचन को बढ़ा देता है और कभी कभी सर्जिरी के बाद या सर्जिरी से पहले डॉक्टर पेट साप करके सर्जिरी को करते हैं तो इसमें भी यह क प्रियोग कब ना करें पेट खराब होने या लूज मोशन होने की स्थिति में डुलकोफलेश का प्रियोग ना करें को किसी और लूज मोशन बढ़ सकता है या फिर कहीं आप यात्रा पेक की समय है तो यह भी 6-8 घंटे का जो टाइमिंग है उस बीच में आपको ट्वालेट इसरे सुना बहुत जुरूरी होता है या फिर आपको बहुत जादे कम जुरू है या फिर डाक्टर कर अडवाइज के अनुसार इन इस्तिति और प्रसिति में इसका प्रियोग नहीं करना चाहे चलिए दिश्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजिए अपनों में सेयर कर दिजिए और प्लीज चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर दिए जिसको कोई चार्ज जिससे आप तक जब बढ़िया बढ़िया वीडियो हेल्थ समंद्री से लेके कई सारे अच्छे बीडियो आप तक पहुंच आप एक जा बढ़िया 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 थम्चे सारे वेजिए बढ़िया वे एक फिर कोईों में से कानल कर दिए तक जाप बढ़िया बढ़िया जाप उन्या कम इपक एक जाप पहुंच